हे गाइस, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। मैं हूं शिवम और आज हम पढ़ने वाले हैं Mammary Gland के बारे में। सो Mammary Gland ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी और ऐसे भी इम्पोर्टेंट है। तो शुरू करते हैं। तो Mammary Gland क्या होता है? Mammary Gland एक मॉडिफाइड स्वेट ग्लैंड है, ठीक है। मॉडिफाइड स्वेट ग्लैंड है, जो स्वेट ग्लैंड होते हैं उनका वो मॉडिफिकेशन है। जैसे सीबेसियस ग्लैंड भी स्वेट ग्लैंड के मॉडिफिकेशंस होते हैं एक्चुअली, वैसे ही Mammary Gland. और ये मेल और फीमेल दोनों में पाया जाएगा, ठीक है। और ये important accessory organ of female reproductive system, तो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का ये इंपॉर्टेंट एसेसरी ऑर्गन है, ठीक है। इसके बिना फीमेल फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पूरा नहीं हो पाएगा, क्योंकि ये जब न्यूबॉर्न जो बेबी होता है उसके न्यूट्रिशन के लिए काम आता है। जो मिल्क फीडिंग, मिल्क इसी से होगा ना, तो इसलिए Mammary Gland एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन है। अब इसका Situation हम देखते हैं, ठीक है। तो ये सिचुएटेड होता है सुपरफिशियल फेशिया में, वो जो पेक्टोरल रीजन है, पेक्टोरल रीजन के सुपरफिशियल फेशिया में ये प्रेजेंट होता है। तो ये इस डायग्राम से थोड़ा समझते हैं। ये बॉडी है और इसमें ये समझो इतना ये पेक्टोरल रीजन है, ठीक है। तो इस पेक्टोरल रीजन के सुपरफिशियल फेशिया में अपना Mammary Gland प्रेजेंट होगा। सुपरफिशियल फेशिया बोले तो जैसे स्किन हो गया, स्किन, ये स्किन की लेयर हो गई, इसके नीचे, इसके नीचे एक सुपरफिशियल फेशिया होता है, ठीक है। उसके नीचे आएगा डीप फेशिया। तो ऐसे समझ लो ये लेयर हो गई अपने बॉडी की, तो उस, उसी तरह से उस ये जो Mammary Gland है ये सुपरफिशियल फेशिया में पाया जाता है, ठीक है। अब जो Mammary Gland है हम इसको चार हिस्सों में बांटते हैं, जस्ट ऐसे थोड़ा प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग के लिए। तो ये चार हिस्से कौन से हुए इसके Mammary Gland के, वो डायग्राम से समझते हैं। तो समझो ये अपना Mammary Gland है, ठीक है। अब इस Mammary Gland में ये, ये ब्रेस्ट हो गया, हो गया। इस ब्रेस्ट के हम चार हिस्से करते हैं, ठीक है। ये चार हिस्से कर लिए बराबरी में। अब इस चार हिस्से में ये, ये चार हिस्सों में बट गया Mammary Gland. इसमें आता है अपर मीडियल, ये समझो ये मीडियल साइड हो गई और ये लेटरल साइड, ठीक है। तो ये हो जाएगा अपर मीडियल, ये हो जाएगा अपर लैटरल, ये लोअर लैटरल और ये लोअर मीडियल, ठीक है। इस तरह से ये Mammary Gland चार हिस्सों में बट जाता है।
ठीक है, upper medial, upper lateral, lower medial और लोअर लैटरल। अब इसमें जो इसका अपर लैटरल जो क्वाड्रेंट होता है, अपर लैटरल क्वाड्रेंट, उससे एक एक प्रोजेक्शन निकलता है छोटा Mammary Gland का, उसको बोलते हैं एक्सिलरी टेल ऑफ स्पेंस। उसको डायग्राम से देखते हैं। तो ये हो गया आपका Mammary Gland, इसी से एक छोटा प्रोजेक्शन निकला है। एक मिनट, यहाँ से ठीक से समझेगा। ये हो गया आपका Mammary Gland, ठीक है। इस इस ब्रेस्ट से एक छोटा प्रोजेक्शन निकलता है, ये जो ब्लू कलर में दिख रहा है, ठीक है, ये छोटा प्रोजेक्शन, इसी को बोलते हैं एक्सिलरी टेल ऑफ स्पेंस, ठीक है। ये होती है एक्सिलरी टेल ऑफ स्पेंस, और ये जिस ओपनिंग से निकलती है उसको बोलते हैं फोरामेन ऑफ लैंगर। तो ये एक ये दिख रहा है, ये ब्लू कलर का हो गया एक्सिलरी टेल ऑफ स्पेंस, ठीक है। और ये जो जिस छोटे ओपनिंग से निकल रही है इसको बोलते हैं फोरामेन ऑफ लैंगर। ये हो गया फोरामेन ऑफ लैंगर, ये एक्सिलरी टेल ऑफ स्पेंस। और ये किस से निकली है, ये अपर लैटरल क्वाड्रेंट से निकली है, ठीक है। तो ये हो गया आपका Situation of mammary gland. इसमें क्या देखें, ये सुपरफिशियल फेशिया में प्रेजेंट रहेगा of pectoral region, pectoral region में ही रहेगा ऑब्वियसली। और ये चार क्वाड्रेंट्स में डिवाइड डिवाइडेड होगा, ठीक है, upper medial, upper lateral, lower medial, lower lateral, ठीक है। और इसी के अपर लैटरल क्वाड्रेंट से हमने देखे कि एक छोटा प्रोजेक्शन निकलेगा एक्सिलरी टेल ऑफ स्पेंस, जो कि जिस ओपनिंग से निकलेगी उसको बोलते हैं फोरामेन ऑफ लैंगर। अब इसमें इसको एक्सिलरी टेल ऑफ स्पेंस क्यों बोलते हैं, तो एक्सिलरी इसलिए बोलते हैं कि ये जो प्रोजेक्शन निकलता है ये डीप फेशिया जो है, जैसे तीन लेयर बोला था, स्किन, सुपरफिशियल फेशिया और डीप फेशिया, तो ये डीप फेशिया को पायर्स करते हुए, ये डीप फेशिया को पायर्स करते हुए एक्सिला में ओपन होता है, एक्सिला में ओपन होता है, इसीलिए इसे एक्सिलरी टेल बोला है, समझ गया। तो इस तरह से ये एक्सिलरी टेल ऑफ स्पेंस हो गई। अब हम जो Mammary Gland है अपना उसके Extent की बात करेंगे। Extent की, तो Mammary Gland Extent होता है, है Extent होता है vertically from second to sixth rib, ये इसकी पोजीशन हो गई। तो ये पेक्टोरल रीजन हो गया, पेक्टोरल रीजन में ही रिब्स आते हैं। ये ये समझ लो अपना स्टर्नम है, ठीक है, अब स्टर्नम के लेवल से देखें तो ये सेकेंड रिब, जिसी को, जिसको भी स्टर्नल एंगल भी बोलते हैं, सेकेंड रिब से सिक्स्थ रिब तक ये एक्सटेंड होता है, बस इतना याद रखो, ठीक है। और ये हॉरिजॉन्टली एक्सटेंड होता है लेटरल बॉर्डर ऑफ स्टर्नम से मिड एक्सिलरी लाइन तक। अब वो क्या होता है वो देखते हैं। तो ये हमने बोला ये स्टर्नम हो गया, ठीक है, यहाँ पे स्टर्नम रहेगा पेक्टोरल रीजन में। तो स्टर्नम का जो ये लेटरल बॉर्डर है, ये वाला, ये लेटरल बॉर्डर हो गया उसका, उसके लेटरल बॉर्डर से ये मिड एक्सिलरी लाइन जो है यहाँ तक इसका एक्सटेंशन है, समझ गया। ये हो गया Extent. तो Extent में क्या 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 देखे कि ये वर्टिकली एक्सटेंड होता है सेकंड से सिक्स्थ रिब तक, और लेटरली ये एक्सटेंड होता है, सॉरी हॉरिजॉन्टली एक्सटेंड होता है लेटरल बॉर्डर ऑफ स्टर्नम से मिड एक्सिलरी लाइन तक, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, इसके डीप रिलेशन की बात करेंगे। तो जो ब्रेस्ट है वो डीप फेशिया के ऊपर प्रेजेंट रहता है, जो पेक्टोरलिस मेजर मसल को कवर किए हुई है, ठीक है। अब मैं देखो, मैं बताता हूँ, मैंने क्या बोला था कि तीन लेयर होगी, समझो फॉर एग्जांपल तीन लेयर लेते हैं अपन, तो उसमें ये स्किन हो गई, ये सुपरफिशियल फेशिया जहाँ पे डीप, जहाँ पे जो ब्रेस्ट प्रेजेंट रहेगा, जैसे हमने कहा था कि ये प्रेजेंट है सुपरफिशियल फेशिया में, है ना, ये सुपरफिशियल फेशिया में प्रेजेंट है ऐसा हमने कहा था, ठीक है। तो ये सुपरफिशियल फेशिया में ब्रेस्ट प्रेजेंट है। अब उसके नीचे आ गया डीप फेशिया। तो ये क्या बोल रहा है डीप रिलेशंस में कि ये डीप फेशिया के ऊपर प्रेजेंट रहता है जो कि पेक्टोरलिस मेजर मसल को कवर किए हुई है। तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर ये सुपरफिशियल फेशिया में यहाँ पे प्रेजेंट है तो ये डीप फेशिया के ऊपर ही हुआ है कि नहीं, इस तरह से। तो ये छोटी सी डायग्राम, इसमें तो कुछ समझेगा नहीं उतना, पर फिर भी ये जो पेक्टोरलिस मेजर मसल है, इस ये जो पेक्टोरलिस मेजर मसल होती है, इसको ये इसके ऊपर ये ब्रेस्ट प्रेजेंट रहता है, ऐसा समझ लो। तो ये बता रहा है, ठीक है, जो पेक्टोरलिस मेजर मसल को कवर किए हुए रहता है। अब उसी के नीचे जो ब्रेस्ट है उसके नीचे ऐसा बोल रहे हैं कि उसके नीचे तीन मसल्स होती है, ठीक है। कौन सी muscle? Pectoralis major major muscle जिसके बारे में अभी बोला हमने, सिरेटस एंटेरियर और एक्सटर्नल ऑब्लिक मसल, ठीक है। कौन सी तीन मसल होगी? पेक्टोरलिस मेजर, सिरेटस एंटेरियर और एक्सटर्नल ऑब्लिक। जो एक्सटर्नल ऑब्लिक जो है वो एब्डोमेन की मसल है, ठीक है। अब जो ब्रेस्ट है वो पेक्टोरल फेशिया से एक लूज एरियोलर टिश्यू से सेपरेट होता है। जो पेक्टोरल फेशिया है उससे सेपरेटेड रहता है ब्रेस्ट एक loose areolar tissue areolar tissue से, जिसको ही बोलते हैं रेट्रो मैमरी स्पेस। अब वो क्या होता है देखते हैं। तो ये पेक्टोरलिस मेजर मसल है, ठीक है। पेक्टोरलिस मेजर मसल के ऊपर होता है एक पेक्टोरल फेशिया, जो ग्रीन कलर में दिख रहा है, ये हो गया पेक्टोरल फेशिया, ठीक है। अब इसी के ऊपर एक छोटा लूज एरियोलर टिश्यू की एक एक स्पेस बनता है, जिसी जिसको ही बोलते हैं रेट्रो मैमरी स्पेस। ये हो गया रेट्रो मैमरी स्पेस। ये जो पिंक कलर में दिख रहा है ये हो गया रेट्रो मैमरी स्पेस। अब ये जो ब्रेस्ट है, ये ब्रेस्ट ये पेक्टोरल फेशिया से सेपरेटेड है रेट्रो मैमरी स्पेस से। अब इसका क्या काम है वो देखते हैं। तो जो लूज एरियोलर टिश्यू है उसके कारण जो है वो नॉर्मल ब्रेस्ट जो है वो पेक्टोरलिस मेजर मसल के ऊपर फ्रीली मूव कर सकता है, ठीक है। अगर ये रेट्रोमेमरी स्पेस नहीं रहता तो वो उसको अटैच रहता जनरली, तो उसके कारण उसकी फ्री मूवमेंट नहीं हो पाती थी। तो इसी के कारण अब ये फ्रीली मूवमेंट कर सकता है। तो अब तक हमने क्या देखा, जो ब्रेस्ट है, सॉरी Mammary Gland, उसका Situation देखे हमने। Situation के बाद उसका Extent, और Extent के बाद हमने उसके डीप रिलेशंस के बारे में बात की, ठीक है। अब thank you दोस्तों देखने के लिए, और इसके बाद के वीडियो में हम बात करेंगे स्ट्रक्चर ऑफ ब्रेस्ट की, ठीक है। तो ये वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए नेक्स्ट वीडियो में स्ट्रक्चर ऑफ ब्रेस्ट की बात करेंगे। Thank you so much देखने के लिए, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और Subscribe ज़रूर।